Hello Friends, Property Guide Channel में आज आपका दुबढ़ा स्वागत आज हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन सी डॉकुमेंट्स आपको चेक करना है एक रिसेल फ्लैट खरिदने के बक्त तो what are the documents you need to check before buying a resale property सबसे पहले आपको चेक करना है title of that property तो जिस सेलर से आप property खरिदे रहे हैं उसका title चेक करिए कि वो property उस owner के नाम पे है की नहीं या वो एक power of autonomy holder है वो verify करना है आपको उसके बाद chain of agreement आप जिस सेलर से property खरिदे रहे हैं उन्हेने हो सकता है किसी resale में उन्हेने property खरिदे थे और उसका पहले का owner उन्हेने builder से खरिदे तो दो agreement almost पहले बन चुके हैं और आपका ये तिसरा agreement बनेंगे तो ये सबको chain of agreement बोले जागता है तो chain of agreement आपको चाहे original चाहे जरॉक्स आपको verify करना जरूरी है और साथ साथ में existing owner के नाम पर मालो society ने share certificate इसू किया है तो उसका भी आप जरॉक्स copy ले लीजे और verify करिए society मालो registered हो गया है तो society registration certificate भी आपको जरूरत पढ़ सकता है तो उसका भी आप copy आपके पास रख लीजे और अभी का current date का property tax का बिल society का maintenance का बिल और electricity का बिल ये तीन copy आपके पास रखना जरूरी है और जो सबसे जरूरी document है वह है OC और CC कहीं कहीं पर आपके bank blueprint भी मांगते हैं तो आप OC, CC, blueprint का जरूर्स copy आप आपके पास रख सकते हैं और कहीं पर conveyance deed हो गया तो बहुत बढ़िया है उसका भी record आप रखिए और मालो property ले रहे हैं वो high value property है या उसके उपर आपका कुछ doubt है तो आप जरूर title search report निकाल लीजिए कोई अच्छे local से तो आप बेफिकर रहेंगे कि उसमें कोई fraud हो नेखा chances तो क्या-क्या document मैंने आपका बताया है सबसे पहले बताया है title of that property, chain of agreement, share certificate, property tax, electric bill, maintenance bill, OC, CC, blueprint और convince deed और title search report of that property तो यह total 8 documents मैं आपको बताया है लगबग सब cover हो गये हैं जो एक रिसल प्रॉपर्टे में चेक क्या जाता है तो मैं उमीद करता हूँ आपको काफी कुछ चानकरी मिल गया है और आपके friend circle में या आपके family में कोई रिसल प्रॉपर्टे ले रहे हैं तो जरूर ये video आप उनको share करिए और आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर आप लाइक बटन दबाईए और आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करिए उससे हम लोग को लगातार motivation मिलता रहेगा थैंक यू